Nish Shreyaa में आज हम बना रहे हैं Posh Bade. ये राजस्थान के बहुत ही स्पेशल बड़े हैं जिन्हें दाल से बनाया जाता है। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ दो कप मूंग की छिलके वाली दाल और दो कप ले रही हूँ चौला की दाल। इन्हें धो करके रात भर भिगो के रखा और अगले दिन पानी निकाल करके इनको ग्राइंड कर लेंगे। बहुत कम पानी डालते हुए ग्राइंड करना है और ग्राइंड ऐसा करना है कि ये दरदरा रहे, यानी बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा मोटा रहने देंगे और पानी जितना ज़रूरी है सिर्फ उतना ही पानी डालेंगे। थोड़ी सी इसी में अदरक भी डालेंगे और साथ में ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए ग्राइंड कर लेते हैं। आपने देखा मैं बहुत कम पानी डाल के ग्राइंड कर रही हूँ और अगर मुझे ज़रूरत लग रही है तो मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको ग्राइंड कर रही हूँ, बस इतना कि ये ईजीली ग्राइंड हो पाए, ठीक है। और इसको बहुत बारीक नहीं करना है, थोड़ा मोटा ही रहने देना है, यानी कोर्स ग्राइंड करना है। फिर इसे निकाल लेंगे एक बोल में। बहुत ही सिंपल है, थोड़ा सा फेंटेंगे, कुछ मसाले ऐड करेंगे और फटाफट से बड़े उतारेंगे। तो दोनों तरह की दाल और अदरक को ग्राइंड कर लिया है, इस तरह का पेस्ट बना है। इसको अच्छे से चलाएंगे एक दो मिनट के लिए और बढ़िया तरीके से फेंट लेंगे। चलिए अब इसमें डालते हैं मसाले। तो गरम मसाला डाला, धनिया पाउडर इसमें डालेंगे, नमक डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से, लाल मिर्च पाउडर भी डालें अपने टेस्ट के हिसाब से। फिर इसमें डाल रहे हैं काली मिर्च, चाहें तो साबुत काली मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर पाउडर भी डाल सकते हैं काली मिर्च का। सौंफ डालेंगे दरदरी पिसी हुई और अच्छे से मिक्स करेंगे। पौष के महीने में पौष बड़ों का भोग लगता है भगवान के मंदिरों में भी। तो इस टाइम पर यानी दिसंबर से लेकर जनवरी के बीच मंदिरों में पोष बड़ों का भोग लगाया जाता है। तो मंदिरों में जो Posh Bade मिलते हैं वो ज़्यादातर खड़े मसालों के साथ बनाए जाते हैं, यानी जिसमें साबुत धनिया और साबुत काली मिर्च डाल करके बनाए जाते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है साबुत या खड़े मसाले मुंह में आना, तो इसलिए मैंने दरदरे पिसे हुए या फिर बारीक पीस करके ही इसमें मसाले मिलाए हैं। लेकिन आपकी चॉइस है, बिल्कुल आप मंदिर जैसा बनाना चाहते हैं तो इसमें साबुत काली मिर्च और धनिया भी दरदरा कुटा हुआ इसमें ऐड करें और बस जब मिक्सचर तैयार हो जाए तो इस तरह से ऑयल को गर्म करें और बड़ों को फ्राई कर लें। तो बड़े बन करके फ्राई हैं, मीडियम लो फ्लेम पर इनको पकाएं ताकि अंदर तक ये सिकें। बस जब ये बन जाएंगे तो इनको एक पेपर टॉवल पे निकाल लें और धनिए की चटनी के साथ में सर्व करें। मंदिरों में जो Posh Bade बनते हैं उसके साथ में सूजी का हलवा बनाया जाता है। तो आप चाहें तो हरे धनिए की चटनी, Posh Bade और साथ में सूजी के हलवे को बनाएं और इसे सर्व करें। तो चलिए, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और साथ ही कमेंट करके हमें बताएं कि ये recipe आपको कैसी लगी। और Nish Shreyaa को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से Nish Shreyaa को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। And thanks for watching.